हेलो थ्री एन फैमिली, तो कैसे हो आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग बढ़िया हो गए। तो पिछला एपिसोड तो तुम लोगों ने अभी अभी देखा है, है ना? मज़ा आ गया होगा, काफ़ी शानदार था। मतलब हाँ, मतलब ज़्यादा शानदार नहीं था बट इतना बुरा भी नहीं था यार। देखो इतनी मेहनत से एक्सप्लेन किया है तो अप्रिसिएट कर दिया करो, झूठा ही कर दिया करो। जैसे वो गाना है ना, पल भर के लिए कोई हमें प्यार कर ले, झूठा ही सही, तो वही झूठा वाला भी तारीफ कर दिया करो यार। इस समय भी लाइफ में बहुत अनबैलेंसिंग चल रही है, साला क्या ही बोले, अब हटाओ, तुम लोग के साथ में दुख नहीं रोऊंगा, बट इतना ज़रूर बोलूँगा पाँच छः दिन से सो नहीं पाया यार, प्रॉपर नींद नहीं आई मुझे, और लगता है पाँच छः दिन अभी और भी नहीं आने वाली। But I think you can feel my pain in my voice. तो आ जाओ, आते हैं एपिसोड पे। पिछला एपिसोड आप लोगों ने देखा था, जो यान अपने गुलगुच्चू में घुसा हुआ था, एक मैसेंजर आता है, चारों तरफ के एरिया को स्कैन करता है, काफ़ी सारी चीज़ें हमें बताता है, जिस चीज़ में मुझे कोई इंटरेस्ट नहीं है, ना ही मुझे बतानी है, तुम लोग को पता है, तुम लोग को जाननी भी नहीं है। देन हम लोगों ने देखा था मैसेंजर जाने से पहले कहता है, ओह तो यहाँ पे लोगों की गिरावट आई है। हाँ तो जैसा लौंडिया नहीं है तो भाई लोगों की गिरावट तो आएगी ना, कहाँ से बच्चे पैदा होंगे। देन हम लोगों ने देखा हुआ होता है कि फिर वो बंदे कहते हैं, वो तीन फाइव स्टार में से अब कोई वाल दो ही फाइव स्टार फाइटिंग गॉड बचे हुए हैं। <clears throat> फिर हमने तीसरी तरफ देखा हुआ था कि यूलिन जुआन की तरफ दौड़ता हुआ आता है और उसके जो साथी थे वो मार दिए गए थे। साथ ही वो जो यान के जो जियान जैसे वॉल्केनो के अंदर था, उस वॉल्केनो को बाहर खड़ा होता है और उसके पीछे एक बंदा होता है जो उसके ऊपर अटैक करता है, लेकिन यूलिन का आखिरी बंदा भी यूलिन को बचाने के लिए अपने आप को सेक्रीफाइस कर देता है। जो देखकर यूलिन भागते हुए जो यान से मदद मांगता है और कहता है, मास्टर आपको जो क्रिस्टल चाहिए है वो क्रिस्टल इस बंदे के पास है, इसीलिए आप मुझे बचा लीजिए। तभी जो यान भी वहाँ पर होता है और यूलिन को बचाता है। उस बंदे को देखता है, बंदा भी जॉन को देखकर सरेंडर कर देता है और वहाँ से दो क्रिस्टल देकर जॉन को भाग जाता है। जिसके बाद जो यान और यूलिन के बीच में कुछ बातचीत होती है और इसके बाद जॉन अपना बीस्ट ट्विस्ट को निकालता है और चारों तरफ अपने और को करता है जो काफ़ी पावरफुल था, जो देखकर यूलिन भी काफ़ी खुश होता है। और एपिसोड में वहीं एंड कर देता हूँ। तो ये जो एपिसोड था <clears throat> वहीं पे एंड होता है। तो चलो देखते हैं इस एपिसोड में क्या होने वाला है, आ जाओ। तो इस एपिसोड की स्टार्टिंग में जॉन तुरंत ही कहता है, मुझे रास्ता दिखाओ। जो देखकर यूलिन तुरंत ही खड़ा होता है और सीधा ही उड़कर जॉन को प्रणाम करता है और घूमते हुए किलिंग इंटेंट ऑरे के साथ सामने की तरफ दौड़ने लगता है। दूसरी तरफ John flame crystal golden crocodile के सिर को थपथपाता है और एक पल की झिझक के बाद अचानक वो बीस्ट भी बाहर की तरफ निकल जाता है और इससे पहले कि वो थाउजेंड फीट के क्रॉस जा पाता, एक हल्का सा फ्लेम बैरियर उसे कवर कर लेता है, जिसे देखकर क्रोकोडाइल बीस्ट थोड़ा सा स्टेबल हो जाता है और उसकी आंखों में थोड़ा सा डर भी था। तभी जॉन अपने हाथों को उठाता है और तेजी से उसके हैंडप्रिंट साइन बदलते हैं और ऊपर की तरफ इशारा करते हुए जॉन तुरंत ही कहता है ओपन। जैसे ही जॉन कहता है ओपन, वो पर्दा तुरंत ही हिलता है और उसमें एक क्रैक दिखाई देता है, जो देखकर तो फ्लेम क्रोकोडाइल गोल्डन बीस्ट की आंखें भी चौड़ी हो गई थी और वो खुश होते हुए जोर से रोर करने लगता है।
और धधकती हुई रोशनी के साथ क्रैक से बाहर निकल जाता है। जॉन ने इस बैरियर के बारे में काफ़ी कुछ आजमाया था और बेशक उसे तोड़ने का तरीका वो नहीं था जो जॉन ने सोचा था, बल्कि यह जॉन को केवल झान लाओ ने बताया था, क्योंकि जॉन ऑब्वियसली फॉर्मेशंस और रिस्ट्रिक्शंस में अच्छा नहीं था, इसलिए इसे तोड़ना जॉन के लिए अभी भी मुश्किल था। लेकिन जान लाओ के लिए तो बस चुटकी बजाओ यार, खत्म। दूसरा गोल्डन फ्लेम क्रोकोडाइल बीस्ट तो उस बैरियर से जैसे ही बाहर निकलता है, साथ ही कई सौ फीट की उसकी जो बॉडी होती है और उसका जो रोर होता है वो पूरे के पूरे यान स्टार को कांपने पर मजबूर कर देता है। उसकी जो बॉडी होती है वो अर्थ और हेवन के बीच में होती है, जिसके कारण आसपास का जो स्पेस था वो भी फ्लैक्चुएट हो रहा होता है। और ये पहली बार था जब उसने वोल्केनो से थाउजेंड फीट की दूरी पर ट्रेवल किया था। दूसरा उसके रोर के बीच में जॉन उसके सिर के ऊपर क्रॉस लेकर के बैठा था, जबकि सामने यूलिन काफी डरा हुआ लग रहा था इस अनट्रस्टेड सीन को देखकर। साथ ही उसके चेहरे पर एक अलग ही एक्साइटमेंट था। ऑब्वियसली उसे समझ में आ गया था कि उसने एकदम सही दाव लगाया था, लेकिन जो यान यहाँ पे अपराधी नहीं था ये बात तो उसे पता नहीं थी। वो अभी भी आगे बढ़ते हुए जॉन को रास्ता दिखा रहा होता है और जॉन उसके पीछे पीछे चल रहा होता है। जॉन साथ ही काफी शांत भी था और क्रोकोडाइल के सिर पर बैठा हुआ था। साथ ही जॉन के चारों तरफ किलिंग इंटेंट फैला हुआ होता है जो स्ट्रॉन्ग पे स्ट्रॉन्ग होता जा रहा था। साथ ही वहाँ पे कोल्डनेस और स्ट्रॉन्ग ऑरा महसूस हो रहा था, लेकिन जॉन अभी भी शांत था, मानो जैसे उसे कोई चीज महसूस ही ना हो रही हो। और यूलिन तो अपनी फुल स्पीड के साथ सर पर दौड़ रहा होता है। यहाँ पे जो उसकी स्पीड थी वो भी काफी तेज हो गई होती है और वो सीधा ही गो जैन के मैंसन की तरफ बढ़ रहा होता है। फ्लेम क्रोकोडाइल क्रिस्टल बीस्ट उसके पीछे पीछे खुशी से दहाड़ते हुए आगे बढ़ रहा था, क्योंकि ऑब्वियसली यार वो भी बहुत टाइम बाद फ्रीडम को फील कर रहा था। साथ ही वो रोर करते हुए सभी को ये बता रहा होता है कि अब से मैं भी आज़ाद हूँ। आखिरकार वो बरसों से वहाँ कैद था। जब से वो होश में आया था तब से उसे उस गड्ढे के अंदर रखा गया था और ज़्यादा से ज़्यादा वो हजार फीट तक उड़ सकता था। और ये सील बिल्कुल एक पिंजरे की तरह थी जो पीढ़ियों से उन्हें फंसाए हुए थी, और अगर ये जुआन के लिए नहीं होता तो वो कभी भी वहां से बाहर नहीं आ पाता और अपनी लाइफ हमेशा वहीं बिताता। लेकिन जुआन के प्रेजेंस ने सब कुछ बदल दिया था और यान ही स्टार के सील और रूल दोनों तोड़ दिए थे। हालांकि ये जो सीलिंग फॉर्मेशन से ये काफी ज्यादा हार्ड है और ओल्ड जान की प्रेजेंस के बिना जॉन के लिए इन्हें सॉल्व करना बिल्कुल इम्पॉसिबल था। जैसे फ्लेम क्रोकोडाइल गोल्डन बीस्ट की दहाड़ गूंजती है, आसपास सब कुछ चकनाचूर कर देने वाला एटमॉस्फेयर हो जाता है और यान स्टार के ऊपर अलग अलग सीलिंग फॉर्मेशंस फ्लैक्चुएट होने लगती हैं। यहाँ तक कि यहाँ के लोग भी काफी हैरान होते हैं। उन्होंने देखा था कि कुछ टाइम के लिए पूरे ही यान है सी के ऊपर रोर की आवाजें घूमने लगी होती हैं और अचानक के इस परिवर्तन ने सभी को काफी हैरान कर दिया था और कंफ्यूज भी। कोई अंदाजा ही नहीं लगा पा रहा था कि हुआ क्या। साथ ही सभी डायरेक्शन से आने वाले इस तरीके से रोर और प्रेशर ने उन लोगों को काफी हेल्पलेस बना दिया था और ये सोच रहे होते हैं कि लगता है मैसेंजर एक बार फिर से आ गए। खासतौर पर वो लोग जो अपने अपने एरिया में सेक्रीफाइस करने के लिए जा रहे थे, यानी कि बलि चढ़ाने के लिए, वो लोग तो काफी हैरान होते हैं। साथ ही वो डेड बॉडीज को नहीं देखते बल्कि अपने अपने एरिया के आसपास के उन फॉर्मेशन और सील एरियाज की तरफ चले जाते हैं जहां से ये दहाड़ने की आवाजें आ रही थी। साथ ही इस दहाड़ में ईर्ष्या, जेलेसी और पागलपन होता है और ये फीलिंग उन लोगों को काफी ज्यादा हैरान कर रही होती है। ये सेम वैसा ही था जैसे काफी सारे लोग काफी लॉन्ग टाइम से सील थे, लेकिन उनमें से कोई एक आजाद हो जाए तो ऑब्वियसली बाकी के लोग इससे भड़केंगे ही। उन्हें लगा था कि यहाँ से आजाद होने की कोई उम्मीद नहीं, लेकिन एक साथी को एक जेल से बाहर आता हुआ देखकर ऑब्वियसली उन्हें भी लग रहा था इसे तोड़ना पॉसिबल है। और ये शोर और रोर दूसरों को खुद को तैयार करने का तरीका था, जिसके कारण पूरा यानहे स्टार काफी अग्रेसिव हो गया होता है और यानहे स्टार पे मौजूद लोग हैरान, यहाँ तक कि उनके कंपैरिजन में यानहे स्टार में वोल्केनो के पास तो जो लोग थे वो काफी डरे हुए थे, क्योंकि उन्होंने आसमान में अनबिलीवेबल सीन देखा था। एक बड़ी सी फिगर जो रोर कर रही थी और सैकड़ों फीट ऊंची थी और हर तरफ लाल रंग की थी, सिर मगरमच्छ का और बॉडी सांप की, पूरी बॉडी सेल से और फ्लेम से ढकी हुई होती है। और यह बीस्ट काफी दबंग और रिच लग रहा होता है। जैसे ही वो दहाड़ रहा था आसपास के एरिया में हंगामा मच रहा था और अगर किसी ने इसे अपनी आंखों से नहीं देखा होता तो वो वास्तव में इस बात पे विश्वास भी नहीं करते। तभी कुछ बंदे तुरंत ही कहते हैं, ये क्या ये क्रेटर के अंदर का flame crocodile golden crystal beast नहीं है? ये बीस्ट ऐसे कैसे दिखाई दे सकता है? साथ ही फ्लेम क्रोकोडाइल गोल्डन बीस्ट के सिर के ऊपर एक पर्सन क्रॉस लेग करके बैठा है। इस टाइम पे जमीन में इस बीस्ट को देखने वाले हर कोई यही डिस्कशन कर रहे होते हैं और डिस्कशन क्या, ये शोर कर रहे होते हैं भाई। साथ ही जॉन को उसके ऊपर क्रॉस लेग करके बैठा हुआ देखकर तो और भी ज्यादा अनबिलीवेबल तरीके से हैरान होते हैं। इनकी सांसें थोड़ी तेज होती है और काफी खतरनाक भी, और आंखें कंफ्यूजन से भरी हुई। जॉन के जो इंप्रेशन थे वो काफी हैरान थे और वो हैरानगी से नीचे के लोगों को देख रहा होता है जो डरे हुए थे, जिसके बाद जॉन उन्हें इग्नोर मार देता है। हालांकि जॉन ने देखा था कि इनसे ज्यादातर लोगों से किलिंग इंटेंट और निकल रहा है, लेकिन ऑब्वियसली इनमें से कोई भी जॉन को हल्के में लेने की हिम्मत नहीं कर सकता था। दूसरी तरफ यूलिन जो जॉन को लीड कर रहा था, क्रूअल बीस्ट के रोर के कारण उसका चेहरा भी रेड हो गया होता है। साथ ही यूलिन तो इतना एक्साइटेड था कि वो तुरंत ही गुओ जैन के मेंशन में पहुंच जाना चाहता था और जिस बात ने उसे सबसे ज्यादा एक्साइटेड कराया था वो था उसके पीछे आसमान में फ्लेम क्रोकोडाइल गोल्डन बीस्ट। साथ ही उसके पीछे कुछ और भी गोल्डन बीस्ट दौड़ रहे होते हैं या कि हवा में उड़ रहे होते हैं और काफी सारे लोग काफी हैरानगी से उन्हें फॉलो कर रहे होते हैं ये जानने के लिए कि ये बीस्ट जा कहाँ रहे हैं। साथ ही यानी स्टार में मौजूद सभी लोगों ने ये सीन अपनी लाइफ में पहली बार देखा था। वो समझ गए थे लगता है यानी स्टार में कुछ ज़्यादा ही चहल पहल और परिवर्तन होने वाले हैं और अगर कोई भी यहाँ पे कुछ भी मिस्टेक करता है तो उसके लिए पछताने के लिए लाइफ भी कम पड़ सकती थी। उसी टाइम पे यानहे स्टार में सबसे ऊंचे पहाड़ पर एक घर में क्रॉस लेग बैठी हुई ओल्ड लेडी अचानक ही अपनी आंखें खोलती है और आंखें साइन हो रही होती हैं, जिसके बाद उसकी बॉडी बिना किसी हिचकिचाहट के हिल जाती है और आसमान में दिखाई देती है और तुरंत ही दूर से आ रही दहाड़ की तरफ वो दौड़ पड़ती है। और जब वो वो देखती है तो उसके चेहरे के इंप्रेशन ही बदल गए थे और वो काफ़ी चौंक गई होती है। वो तुरंत ही अपनी आंखों को सिकोड़ लेती है और गहरी सांस लेते हुए बुदबुदाते हुए कहती है, किसी ने फ्लेम क्रोकोडाइल की सील को ओपन कर दिया।
वो पर्सन कौन है और उसने ये कैसे किया? यान स्टार को सील किए जाने के बाद अब तक ऐसा कभी भी नहीं हुआ। ओल्ड लेडी की आंखें सिकुड़ती जा रही होती जैसे वो कुछ सोच रही हो और अचानक ही उसकी फिगर रेनबो में बदलकर आगे की तरफ चली जाती है। यान स्टार की दूसरी साइड पर जहाँ पे एकमात्र गार्डन होता है जिसमें एक आदमी पेड़ पौधों को पानी से सींच रहा था। इस रोर को सुनकर उसका चेहरा भी ठिठुर गया होता है और वो भी हवा में लटके हुए उस एरिया की तरफ देखता है और हाँफने लगता है। वो तुरंत ही कहता है ऐसा कहा जाता है रेड स्टार ट्रांसफॉर्मेशन के दौरान यानी कि यान स्टार के दौरान फर्स्ट सील को डिस्ट्रॉय कर दिया गया है। क्या ऐसा हो सकता है? गॉड पनिशमेंट लैंड पर दूसरा ट्रांसफॉर्मेशन होने वाला है क्योंकि गोल्डन क्रोकोडाइल बीस्ट यहाँ रोर कर रहा था, इसलिए अदर प्लेसेस में जो सील मॉन्स्टर्स थे वो भी बुरी तरीके से रोर कर रहे होते हैं, जिसने एक ही टाइम पर याने स्टार को डरा कर रख दिया था। यहाँ तक कि जॉन भी इससे अनजान था कि गोल्डन क्रोकोडाइल की सील्ड को ओपन कर देने से एक ही पल में पूरे यान स्टार के अंदर ऐसी चीजें भी देखने को मिल सकती हैं। साथ ही जॉन द्वारा ब्रेक की गई सील के वीक हो जाने और उतार चढ़ाव के कारण पूरे ही यान स्टार में फ्लक्चुएशन फैल गया था और यान स्टार पर एक के बाद एक ये फ्लक्चुएशन आ रहा होता है और यान स्टार के डीप एरिया में अनगिनत थ्रेट एक के बाद एक धमाके के साथ टूट रहे होते हैं और ये वो बैरियर थे जिसमें एक भी क्रैक नहीं था, लेकिन अब इनमें छोटे-छोटे क्रैक्स देखे जा सकते थे। हालांकि ये छोटे से क्रैक इतने बड़े बैरियर को तो इफेक्टिव नहीं कर सकते थे, फिर भी ये क्रैक एक छिपा हुआ खतरा जैसा था। साथ ही जिस टाइम पे वो क्रैक दिखाई दिया था अनगिनत थ्रेट्स के नीचे, वह यान स्टार का रियल इनर स्टार कोर था या मैग्मा का एक टुकड़ा, लेकिन ये मैग्मा रेड कलर का नहीं बल्कि पर्पल ब्लैक कलर का था और पर्पल ब्लैक मैग्मा के सेंटर पर एक फिगर बैठी हुई थी जो कि बिल्कुल जेट की तरह ट्रांसपेरेंट और काफी सॉफ्ट होती है और दूर से पहचाना भी जा सकता था, लेकिन इसकी बॉडी पे बिल्कुल भी कपड़े नहीं होते। साथ ही ये फिगर एक लड़की की लग रही थी और अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आप पाएंगे कि उसकी पूरी बॉडी को स्टील निडल से ढक दिया गया होता है। साथ ही खास तौर पर फोरहेड के सेंटर पर एक गोल्डन निडल होती है और ये सभी की सभी निडल्स अजीब से इंक्रिप्शन से बनी हुई थी और जैसे ही क्रैक दिखाई देता है उसकी पूरी की पूरी बॉडी 108 निडल से भर गई होती है, 108 जो कि उसकी बॉडी से बाहर निकल गई होती है और एक निडल के गायब होते ही उसकी बॉडी पर 107 निडल थी और जैसे ही एक निडल गायब हुई थी वो पर्पल मैग्मा में बैठी हुई फिगर अपनी आंखें खोलती है और जैसे उसकी आंखें खोलती है ऐसा लगता है जैसे हेवन और अर्थ में सभी को नाराज कर दिया गया हो और एक गड़गड़ाहट की आवाज चारों तरफ फैल उठती है। साथ ही अर्थ के डीप एरिया से ये आवाजें लगातार निकल रही होती हैं। साथ ही पूरे ही आसमान में यान स्टार के अंदर बादल छा गए होते हैं और लाइटिंग्स हो रही होती हैं और इस अजीब सीन ने एक बार फिर सभी को चौंका दिया था जिसमें जो यान भी शामिल था और वो अपने सिर को उठाकर आसमान को देखता है जो लाइटिंग क्लाउड से ढके हुए थे, जो देखकर जॉन बड़बड़ाते हुए कहता है क्या ऐसा हो सकता है कि ये क्रिस्टल लाइटिंग पावर को अब्जॉर्ब कर सकते हैं और ये लाइटिंग इस प्लेनेट पर इन्हीं क्रिस्टल्स के लिए आती है। उसी टाइम पे क्रिस्टल बीस्ट के पीछे लगभग सौ प्लस लोग रेनबो में बदल कर आ रहे होते हैं। दूसरी तरफ उनके सामने यूलिन रुका हुआ होता है और मुड़कर जोहान की तरफ देखते हुए तुरंत ही कहता है मास्टर वहाँ, और पहाड़ी पर कुछ इमारतें देखी जा सकती थी।
उन्हीं इमारतों की तरफ वो इशारा करके कहता है, सर ये वो जगह है जहाँ पे गोआ गोजन रहता है और ये पहाड़ी वही थी जो यूलिन ने उसे बताई थी। पहाड़ पर कई ग्रे क्रिस्टल होते हैं, साथ ही इनमें लाइटिंग पावर कंडेंस होती है, इसीलिए इन्हें देखना काफ़ी अच्छा लग रहा होता है। और मैं वेपन या कि होम के तौर पर इन क्रिस्टल्स का यूज़ करना और इनसे घर बनाना और भी ज़्यादा ब्यूटीफुल और आइकॉनिक लग रहा था। पास आने के बाद उसने गुआन जैन को भी देखा था जो अभी अभी लौटा था और उसका चेहरा पीला था। साथ ही उसने आसमान में हलचल भी सुनी थी, इसलिए वो अचानक ही बड़ा मुड़ता है और उसके इंप्रेशन काफ़ी ज़्यादा शौक और डरे हुए होते हैं। और सामने के सीन को देखकर उसकी आंखें कांपने लगी होती हैं और पुतलियां सिकुड़ने लगी होती हैं। उसने आसमान में सैकड़ों फीट ऊंचा फ्लेम क्रोकोडाइल गोल्डन बीच देखा था और उसके पीछे सैकड़ों लोग जो जमीन की तरफ से भाग रहे थे, जिससे तो उसकी बॉडी कांपने लगती है और समुद्र की धाराओं में फंसी हुई एक नाव जैसे जो कभी भी डूब सकती थी। साथ ही वो बिना किसी हिचकिचाहट के अपने केव में लौट जाता है क्योंकि उसे पता था कि योलिन बदला लेने के लिए आया है और निश्चित तौर पर उसे मार डालेगा अगर इस मामले में समझौते का रास्ता नहीं है। और भले ही वो सरेंडर भी कर दे तो भी उसकी डेथ कंफर्म है, जिंदा बचने का कोई रास्ता नहीं। साथ ही उसी टाइम पे जब वो केव में आता है तो उसके काफ़ी सारे सबॉर्डिनेट होते हैं, इसलिए वो तुरंत ही अपने हाथ को आगे की तरफ बढ़ाकर एक वेव्स अटैक करता है और तुरंत ही ये लोग मांस और खून में बदल जाते हैं और वो आगे की तरफ बढ़ने लगता है। दूसरा flame crocodile golden crystal beast और उसको फॉलो करने वाले सैकड़ों लोग इस सीन को देखते हुए काफी हैरान होते हैं। तभी एक बंदा कहता है वो तो गुआन जैन है, उसकी power four star fighting god पर है और उसकी ताकत के साथ यान साथ यान स्टार पर उसे पीक पावर हाउसेस में रखा जा सकता है। जहाँ तक मुझे पता है तो इस बीस्ट को लीड करने वाले पर्सन का नाम यूलिन है और बहुत समय पहले नहीं मैंने उसे गोवा मैंने उसे गो जैन का पीछा करते हुए देखा था। वास्तव में यूलिन को एक सपोर्टर मिल गया है और वो अब गो जैन से बदला लेने के लिए आया है। साथ ही उस पर्सन ने जो उसके ऊपर बैठा हुआ है गोल्डन बीस्ट के, ऐसा लगता है उसने उसकी फॉर्मेशन को ओपन कर दिया। दूसरा ब्लड मिस्ट के साथ गो जैन एक फॉर्मेशन को एक्टिवेट कर देता है और केव के अंदर चला जाता है और केव को कसकर बंद कर देता है। और केव के अंदर गुआन जैन अपने सारे ही सेविंग्स को निकालता है, सभी पिल्स उसके सामने रखी हुई होती हैं। साथ ही वो पागलपन से इसकी कोई और पिल्स की पावर को अब्जॉर्ब करने लगता है, जिससे उसकी पतली बॉडी अचानक नॉर्मल हो जाती है और ब्लड और मांस फिर से लौट आता है और आंखों में एक क्रुएल्टी होती है।
यहाँ पे जोलिन की स्टोरी स्टार्ट हो रही है, जो कि जैसे यूनियन की थी, जैसे जो यान और क्यानिंग की थी, वैसे ही जोलिन के बारे में बताया गया है कि उसने डुकी कॉन्टिनेंट को कैसे जीता था और इसके बाद उसके साथ क्या हुआ और क्या क्या नहीं। तो तुम लोग को वो जानना है कि नहीं वो मुझे बता देना, तो मैं उस एपिसोड का एक्सप्लेन करना स्टार्ट करूँगा, वरना उसे छोड़ दूंगा, मैं उसे टच भी नहीं करने वाला, क्योंकि फिर अगर मैं एक्सप्लेन करूँगा और बीच में तुम लोग कहोगे कि नहीं इसे स्किप करो, तो मज़ा नहीं आएगा। ठीक है, कुछ लड़की लड़की वाला भी है इसमें, बचाती है जियोलिन को, लड़ाई झगड़ा है और जो कुछ भी है मैंने नहीं पढ़ा, मैं स्किप मार रहा हूँ, तुम लोग जो कमेंट करोगे वो देखेंगे अपन।
जिसके बाद जोयान अपने घुटनों को मोड़ लेता है, flame crocodile golden crystal beast के सिर पर से नीचे की तरफ देखता है। साथ ही इस एक्सट्रीम टाइम पे जोयान गो जैन के डिसीजन को देखना चाहता था। जोयान यहाँ फ्लेम क्रिस्टल बीस्ट के सिर को थपथपाता है और वो फ्लेम क्रिस्टल बीस्ट बिना किसी प्रॉब्लम के सीधा ही सामने के पर्दे की तरफ उड़ जाता है और बिना किसी बैटल स्किल या पावर का यूज किए हुए सीधा ही गो जैन की फॉर्मेशन पर अटैक कर देता है, केवल अपने बड़े से हेड का यूज करके। और इतना करने के बाद जैसे ही दोनों अटैक टकराते हैं तो वो जो फॉर्मेशन होती है धीरे धीरे लाइट में बिखर जाती है और उसके बिखरते ही गुआन जैन का जो होम होता है वो भी टुकड़ों में बिखर गया होता है, जो देखकर गो जैन के इंप्रेशन बदल गए होते हैं। लेकिन जो यान हवा में पहले से ही आगे की तरफ बढ़ चुका होता है और flame flame crocodile golden crystal beast के सिर से हटने के बाद वो उस जगह पर दिखाई देता है जहाँ गो जैन रहता था। जिसके बाद जॉन अपने हाथ को ऊपर की तरफ उठाता है और घने बादल से लाइटिंग पावर धीरे धीरे नीचे कंडेंस होने लगती है। ऐसा लग रहा था जैसे जो यान के थॉट के साथ ये वर्क कर रही हो। और एक बाल्टी की मोटाई की लाइटिंग जो कि एक लाइटिंग ड्रैगन की तरह होती है सीधा ही गो जैन की तरफ बरस पड़ती है। और इस सीन ने हर किसी को बता दिया था कि जॉन कोई ऐरा गहरा नत्था वगैरह नहीं है। जिसके बाद पावरफुल लाइटिंग गो जैन की तरफ जोर से गिरती है। हालांकि अटैक था जिसे आसपास के लोगों ने देखा था और ये उन्हें काफ़ी अजीब लगा, लेकिन यह काफ़ी पावरफुल था जिसकी पावर की उम्मीद उन्हें तो बिल्कुल भी नहीं थी। और उनकी पावर के और इसके अटैक के बीच में एक बड़ा डिफरेंस था। और उनकी राय में जो लोग flame crocodile golden crystal beast को कंट्रोल कर सकते हैं और उसकी सील को तोड़ सकते हैं उन्हें 5 स्टार फाइटिंग गॉड या उससे भी स्ट्रॉन्ग पर्सन होना चाहिए। लेकिन अब ऐसा लगता है कि जॉन ने अपने और को अपेयर कर दिया था और उसकी ताकत केवल 3 स्टार फाइटिंग गॉड पर थी, इसीलिए वो डिसाइड नहीं कर पा रहे थे कि आखिरकार ये है क्या। आखिरकार गॉड पनिशमेंट एरिया के अंदर अपनी पावर को छिपाना नॉर्मल बात थी। साथ ही जॉन ने जो ऑरा शो किया था वो 3 स्टार का था, लेकिन क्रुएल्टी 6 स्टार की, इसलिए किसी को भी जॉन की पावर नहीं पता थी और वो जॉन से एक्स्ट्रा अलर्ट थे। साथ ही जो यान की पावर अनगिनत लोगों को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रही थी। दूसरी तरफ जैसे ही गुआन जैंग के घर की तरफ लाइटिंग गिरती है वो टुकड़ों में बिखर गई होती है। दूसरी तरफ फ्लेम क्रोकोडाइल क्रिस्टल बीस्ट भी नीचे की तरफ चला जाता है और ये जहाँ से भी निकलता है वहाँ चारों तरफ लावा ही लावा बिखर गया था और वहाँ पे और भी ज़्यादा वाइल्ड आवाज़ें गूंजने लगती हैं। साथ ही वहाँ से एक चीखने की आवाज़ निकलती है और ये ऑब्वियसली गो जैन होता है जिसके बाल बिखरे हुए होते हैं, स्किन जली हुई होती है। और जब वो बाहर निकलता है तो यूलिन जो लॉन्ग टाइम से एक्शन का रिएक्शन करने के लिए तैयार था वो सीधा ही बाहर निकलते हुए गो जैन की तरफ दौड़ पड़ता है।
और हवा में उन दोनों के बीच खतरनाक फाइट स्टार्ट हो जाती है। हालांकि गोजन उसकी बॉडी और जन कुई से भरी हुई थी और अगर वो वास्तव में यूलिन को मारना चाहता था तो गोजन कम्प्लीटली मोटिवेटेड था और कॉन्फिडेंट भी। लेकिन गोजन का लड़ने का कोई इरादा नहीं था। उसके दिल में केवल एक ही थॉट था कि वो यहाँ से कितना जल्दी भागे, क्योंकि अगर एक बार उसे यहाँ से भागने की इजाजत मिलती है तो बदला लेने के लिए वो हर एक कसम खाने को तैयार था और जॉन को मारने के या बाकी लोगों को मारने के उसके पास और भी मौके हो सकते थे। साथ ही उसने फैसला भी किया था कि जो यान जिसने अभी अभी उसके केव को डिस्ट्रॉय किया वो बिल्कुल भी उसके जितना स्ट्रांग नहीं, वो सिर्फ एक थ्री स्टार फाइटिंग गॉड था। उसने केवल केव या कि उसके मेंशन को डिस्ट्रॉय किया था, लेकिन उसे चोट नहीं पहुंचाई थी। वो यहाँ पे केवल एक पर्सन जो कि गोल्डन क्रिस्टल बीस्ट था उससे डरता था। दूसरे यहाँ के आसपास के सैकड़ों लोगों की बात थी तो गोजन को पहले से ही पता था ये लोग केवल हैरान होकर यहाँ तक आए हैं क्योंकि इन्होंने सीलबंद जगह से इस क्रिस्टल बीस्ट को बाहर निकलते हुए देखा है। ये जो यान के फॉलोअर्स या सपोर्टर्स नहीं है। तभी गोजन कहता मेरे पास अभी भी एक मौका है, लेकिन मैं अब नहीं छोड़ना चाहूंगा। इस समय उसे किसी चीज की परवाह नहीं थी और लाइफ और डेथ की सिचुएशन में ऑब्वियसली उसने सीधे सामना करना ही चूज किया था और अपने सबसे स्ट्रॉन्ग स्किल्स का यूज करना। साथ ही मिस्टीरियसली उसकी जो पूरी बॉडी होती है वो ब्लैक पावर से ढक जाती है और उसके पीछे उसके चार हाथ और निकलते हैं और अब कुल मिलाकर उसके पास छह हाथ थे, जिससे वो काफी अजीब लग रहा होता है। साथ ही यार एक हाथ में एक एक स्पेयर होता है जो वो खतरनाक तरीके से बाहर फेंक रहा था, जो ब्लैक कुई में बदलते हुए सीधा ही यूलिन की तरफ बढ़ने लगते हैं। दूसरी तरफ जोयान हमेशा की तरह चिल होता है और यूलिन को इग्नोर मार दिया होता है। इसके बजाय वो डिस्ट्रॉय हो चुकी केव को देखता है। वो जो कुछ भी देख रहा था वो थे क्रिस्टल, और जाहिर सी बात थी गोजैन को ये क्रिस्टल बहुत ज्यादा ही पसंद थे, इसीलिए उसने इसका इस्तेमाल करके यहाँ केव भी बना ली थी। दूसरी तरफ किनारे पर flame crocodile golden crystal beast Go Jian के ऊपर नाराज हो रहा होता है और रोर कर रहा होता है, लेकिन उसने जॉन से एक कदम दूर नहीं बढ़ाया था, बल्कि वो गुस्से से गो जैन को देख रहा होता है, जिससे तो गो जैन भी चौंक गया था। साथ ही उसके रोड ने तो गो जैन को डराकर चीखने पर मजबूर कर दिया था, यहाँ तक कि वो जो यूलिन को मारना चाहता था फ्लेम क्रोकोडाइल की आंखों में देखकर वो समझ जाता है कि कुछ तो गलत है और वो ऐसा नहीं कर सकता। दूसरी तरफ एक ब्लास्ट होता है और एक हाथ ब्लास्ट होता है ब्लैक शैडो की तरह। यूलिन मुंह से खून बहाते हुए गुआ गो जैन के ऊपर अटैक करने के लिए निकल जाता है, लेकिन गो जैन अगर इस समय रुका नहीं हुआ होता तो दूसरी तरफ यूलिन पूरी तरीके से निपट चुका होता। दूसरी तरफ गोजन बिना किसी हिचकिचाहट के यहाँ से भाग जाता है, जो देखकर यूलिन के भी इंप्रेशन बदल गए होते हैं, क्योंकि अगर उसने गोजन को मारने का ये मौका गवा दिया तो फ्यूचर में उसे मारना और भी मुश्किल होगा, जो कि यूलिन के लिए सबसे बड़ा खतरा होगा। लेकिन वो गोजन को चाहे तो भी जाने से नहीं रोक सकता था, क्योंकि गोजन उससे ज्यादा स्ट्रॉन्ग था। दूसरी तरफ जो यहाँ लाइटिंग क्रिस्टल्स को देख रहा होता है और उसने महसूस किया था इन सभी क्रिस्टल्स के अंदर लाइटिंग पावर है और गोजन ने इन क्रिस्टल्स को केवल इंग्रेडिएंट के तौर पर इस्तेमाल किया है।
इनका रियल यूज नहीं किया। जिसके बाद जॉन इन क्रिस्टल्स को देखता है और उसकी नज़र गो जैन के ऊपर जाती है, जिसे देखकर यूलिन गालियां दे रहा होता है। तभी जो यान तुरंत उसकी तरफ देखते हुए कहता है उसे मार डालो। दूसरी तरफ जोयान ने जिस पर्सन से बात की थी वो यूलिन नहीं बल्कि उसके बगल में बैठा हुआ flame crocodile golden crystal beast था। और जान का ऑर्डर मिलने के बाद ये भंड बंदा यानी बीस्ट तुरंत ही गो जैन के पीछे दौड़ पड़ता है। और जैसे ही क्रोकोडाइल बीस्ट अपने पावरफुल प्रेशर को छोड़ता है, गो जैन की जो स्पीड होती है तुरंत ही स्लो हो जाती है और वो अपनी सिर को घुमाता है और फ्लेम क्रोकोडाइल को देखता है जो उसकी तरफ दहाड़ रहा था, तो ऐसा उसे फील होता है जैसे उसकी खोपड़ी को हजारों चींटियां धीरे धीरे खा रही हो और उसकी बॉडी के पूरे के पूरे बाल खड़े हो गए होते हैं। और गोजन दहाड़ते हुए तुरंत ही अपने हाथ में थ्री कलर के एक क्रिस्टल को निकालता है। तभी एक बंदा तुरंत ही कहता है थ्री कलर सोर्स स्टोन। तुरंत कोई गोजन के हाथ के क्रिस्टल को पहचान लेता है और हैरान हो जाते हैं और डरे हुए तरीके से पीछे की तरफ हट जाते हैं। यहाँ सभी को पता था कि जो ये थ्री कलर सोर्स स्टोन है वो गोजन की लाइफ से जुड़ा हुआ है और अगर आप अपनी लाइफ का थ्री टाइम यूज करते हैं तो आप निश्चित तौर पर मारे जाएंगे। और ये उसका थर्ड टाइम यूज था, लेकिन भले ही वो मर जाए वो ऑब्वियसली इसका बैकलेस काफी खतरनाक क्रिएट करने वाला था। गोजन बिल्कुल पागल लग रहा होता है और हाथ में क्रिस्टल को स्ट्रांगली पकड़े हुआ होता है और थ्री कलर की वेव्स चारों तरफ घूम रही होती हैं जिसने उसे सेंटर में बचाए रखा था। साथ ही थ्री कलर जो स्ट्रॉन्ग था ये फाइट में काफी इंपॉर्टेंस निभा सकता था। लगभग उसी टाइम पे आसपास उसके जो जो कोई भी होता है सभी हैरान हो गए होते हैं और गोजन ने फ्लेम क्रिस्टल गोल्डन बीस्ट को और जो यान को किलिंग इंटेंट और ऐसे घूर कर देखा होता है। वो जिस चीज से सबसे ज्यादा नफरत करता था वो था यूलिन, लेकिन ऑब्वियसली गोजन ने यहाँ पे मरने से पहले जो यान को मारने के बारे में सोच लिया था, क्योंकि अगर जो यान यूलिन की मदद नहीं करता तो वो प्रेजेंट टाइम पे इस डेथ की सिचुएशन में बिल्कुल नहीं आता। गोजन यहाँ कोल्डली स्माइल करता है और सीधे जो यान की तरफ जाने लगता है, जो देखकर flame crocodile golden crystal beast तुरंत ही एक पावरफुल रोर करता है और अपना सिर जोर से घुमाता है, जो देखकर गोजन हेल्पलेस स्माइल करते हुए राइट हैंड को आगे बढ़ाता है और उसका three colour stone four colour में बदल गया होता है। वो जानता था कि अगर अब उसने इसका इस्तेमाल नहीं किया तो वो मार दिया जाएगा, इसीलिए उसने सोल वर्निंग टेक्निक को स्टार्ट कर दिया था और क्रूअल इंप्रेशन के साथ जो यान की तरफ इशारा किया था और तुरंत ही कहता है तो क्या हुआ अगर आप flame crocodile golden crystal beast को कंट्रोल कर सकते हैं, आप अभी भी मेरे साथ नरक जाने वाले हैं। ऑब्वियसली जो भी डिवाइन पनिशमेंट लैंड के अंदर सर्वाइव कर सकते थे, एक दो की तो बात ही छोड़ो, वो हर एक पर्सन अपने आप में बहुत मास्टरमाइंड टाइप का पर्सन था और खतरनाक, और उनमें से किसी को भी मारना काफी मुश्किल था। तभी जॉन भी अपने सिर को हिलाते हुए कोल्डली गो जैन की तरफ देखता है और जॉन की आंखों से एक तेज लाइट फूट पड़ती है जो कि होती है व्हाइट फ्लेम लाइट, जिसके कारण गो जैन को अपनी सोल और बॉडी का कांटेक्ट फील नहीं हो रहा होता, जिससे वो अनट्रस्टेड बिहेवियर के साथ भंड इंसान की तरह इधर उधर खोपड़ा हिला रहा होता है, बट कुछ भी महसूस नहीं कर पा रहा होता। साथ ही इस टाइम पे वो लोग जो गो जैन के थ्री कलर सोर्स स्टोन की पावर के द्वारा कंट्रोल हो रहे थे, वे लोग भी इसी सिचुएशन में गिर गए होते हैं और वो अपनी बॉडी और सोल के बीच कोई कांटेक्ट फील नहीं कर पा रहे होते। लेकिन फिर भी ये जो सोर्स स्टोन था इसके अंदर की पावर अभी भी काफी खतरनाक थी। साथ ही फ्लेम लाइट हर किसी को चकमा नहीं दे सकती थी, इसीलिए कुछ लोग अभी भी हवा में जुआन को देख रहे होते हैं जो धीरे धीरे गो जैन के पास जा रहा होता है और उसके हाथ से थ्री कलर सोर्स स्टोन को ले लेता है। दूसरी तरफ flame crocodile golden crystal beast सीधा ही एक्शन में आते हुए अपने बड़े से मुंह को खोलता है और गो जैन को जिंदा ही निकल जाता है। दूसरी तरफ जोयान उस बीस्ट की तरफ देखते हुए कहता है, अंगूठी तो दे दे, जो देखकर अचानक ही फ्लेम गोल्डन क्रिस्टल बीस्ट के मुंह से चबाने की आवाज आती है और एक लाइट जो यान की तरफ चली जाती है, जिसे जॉन पकड़ लेता है क्योंकि ये गो जैन की अंगूठी थी जिसके अंदर रिसोर्सेस ऑब्वियसली काफी रेयर थे और इस जगह पर रिसोर्सेस सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, इसलिए जॉन बिल्कुल भी इन्हें नहीं छोड़ना चाहता था। दूसरी तरफ जब सभी लोग अपने होश में आते हैं तो यहाँ के सीन को देखकर सबकी फटकर फ्लावर हो चुकी होती है और सभी लोग तुरंत ही पीछे हट जाते हैं, उन्हें पता ही नहीं था कि हुआ क्या। दूसरी तरफ जॉन ने अपने हाथ में जो थ्री कलर स्टोन पकड़ा हुआ था उसे देखकर ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं कि गोजन की लंका लगा दी गई है और चबाने की आवाज से सभी को नॉर्मल सिचुएशन का अंदाजा भी हो गया था। यहाँ पे यूलिन भी हवा में सांस लेता है और अभी के सीन में वो जो यान के पीछे था, इसीलिए फ्लेम लाइट का उस पर कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ा था और उसने जो कुछ भी देखा था उसे देखकर वो सन्न भन्न टना टन्न रह गया था। वो ये तो नहीं देख सका था कि यान ने कौन से बैटल स्किल को यूज किया था, लेकिन उसे एक तेज लाइट दिखाई दी थी जो काफी अजीब थी। उसके लिए तो एक पल के लिए गोजन ने फाइटिंग पावर और मेमोरी खो दी होती है, इसीलिए उसने जो यान की तरफ देखना ही बंद कर दिया था। लेकिन ये थ्री कलर्ड स्टोन जो यान को लेकर उसकी समझ को पूरी तरीके से एक अलग ही लेवल पर रह गया था। उसे समझ आ गया था कि जॉन कोई ऐसा गैसा पर्सन नहीं है बल्कि एक मिस्टीरियस पर्सन है। या यहाँ तक कि flame crocodile golden crystal beast भी जोयान से डरते हैं। और ऑब्वियसली डिवाइन पनिशमेंट हॉल या लैंड के अंदर यह सबसे इंपॉर्टेंट बात थी कि अगर आप पावर और रिस्पेक्ट हासिल करना चाहते हैं तो आपको अपनी पावर दिखानी होगी और क्रुएल्टी भी, ताकि आप दूसरों को डरा सकें। तभी एक आवाज आती है ब्रदर को यान हे स्टार पे खुद की पावर को साबित करने, एक मिसाल बनने, golden crystal crocodile flame beast को कंट्रोल करने, उसकी सील ब्रेक करने और सभी परिवर्तन के लिए, यहाँ तक कि गो जैन को इतनी आसानी से मारने के लिए बधाई। और जैसे ये आवाज आती है, एक आवाज आती है जियांगेन, और आसमान में ये आवाज काफी ज्यादा एक्साइटेड होती है। और यान हे स्टार पर एकमात्र पर्सन जो कि यान हे स्टार पर दो फाइव स्टार फाइटिंग गॉड में से एक था, हवा में दिखाई देता है, जो जान को देखकर स्माइल कर रहा होता है और उसे ग्रीट करता है, जो कि ऑब्वियसली इक्वल पावर लेवल का शिष्टाचार था, यानी कि जो तुम्हारे बराबरी का बंदा है उससे तुम ऐसे ही ट्रीट करते हो या रिप्रेजेंट करते हो।
साथ ही जियांगेन यान हे स्टार के फाइव स्टार फाइटिंग गॉड में से एक था और उसकी ताकत ऑब्वियसली काफी सारे लोग को डराने के लिए काफी थी। हालांकि इसे divine land punishment divine punishment land की गैलेक्सी में सबसे पावरफुल नहीं कहा जा सकता, लेकिन यान हे स्टार में फिर भी ये पावरफुल में से एक था। इसलिए जियांगेन जब जोयान को ग्रीट करता है तो आसपास के सैकड़ों हाथ जो यान की तरफ झुक जाते हैं।
दूसरी जो यान एक स्माइल के साथ flame golden crocodile crystal beast के खोपड़े पर खड़ा हुआ होता है और जियांग गेन को ग्रीट करता है, जिसके बाद जियान कहता है, मैं इस बीस्ट को काफी पसंद करता हूँ, इसीलिए मैं इसे बाहर ले आया। अगर ये इस जगह पर थोड़े से कैओस का रीजन बनता है तो मुझे उम्मीद है कि आप इसे बर्दाश्त करेंगे। जियान की बात को सुनते हुए जियांग एन स्माइल करता है। उन्होंने देखा था कि जियान उनके खिलाफ जरा सा भी एनिमी वाला बिहेवियर नहीं रखता, ना ही उन्हें कोई किलिंग इंटेंट फील हुई थी। साथ ही जियान के वर्ड्स में कोई भी ईगोफुल और या ईगोइस्टिक पर्सन या पर्सनालिटी नहीं थी। साथ ही वो काफी रिस्पेक्ट के साथ बात कर रहा था। साथ ही यहाँ पे जियांग एन ऑब्वियसली जियान से दोस्ती चाहता था और जो यान की बात और आवाज को सुनकर उसे पहले से ही ऐसा लगा था, इसलिए वो तुरंत ही कहता है, ब्रदर जियो फेंग आप काफी पोलाइट हैं, इसीलिए आपकी इन देखभाल वाली बातों को ज्यादा सीरियसली ना लें। मैं इन बातों के बारे में आपसे बाद में बात करूंगा। साथ ही जियांग एन अपने आसपास के सैकड़ों लोगों की तरफ देखता भी नहीं है। ऑब्वियसली उसके लिए लाइफ में इस प्लेनेट में केवल एक ही पर्सन था जिसे वो सीरियसली लेता था, और अब एक और हो गया जियो यान, जिसे देखकर वो तुरंत ही कहता है, ब्रदर जियो फेंग पहले मैं आपको किसी और से मिलवाना चाहूंगा जो कि हमारे फ्रेंड भी हैं। और इतना कहने के बाद वो कुछ कह पाता कि तभी दूसरी तरफ से एक ठंडे खर्राटे की आवाज आती है और जियांग एन के बिल्कुल अपोजिट डायरेक्शन में एक ओल्ड लेडी दिखाई देती है जिसका चेहरा झुर्रियों से भरा हुआ था। साथ ही वो उतनी ही पतली होती कि केवल उसकी आंखें हल्की हल्की दिखाई दे रही थी और उसके बिखरे हुए बालों से और भी क्रूअल बना रहे थे। और अगर ये ह्यूमन बॉडी में नहीं होती तो लोग यही समझते कि ये तो अपना दिमाग खो चुकी है। तभी जो है यान भी अपने सिर को हिलाकर ओल्ड लेडी को देखता है और बिना किसी हिचकिचाहट के आई टू आई कॉन्टेक्ट करता है। ओल्ड लेडी की आंखें काफी उदास दिख रही होती हैं। दूसरी तरफ जो यान की आंखें भी उतनी ही ज्यादा कोल्ड होती हैं जिनमें कोई भी फीलिंग या फ्लक्चुएशन नहीं था। और हवा में देखने के बाद ओल्ड लेडी अपनी आंखें सिकोड़ लेती है और इसके बाद वो उस फ्लेम क्रिस्टल बीस्ट और थ्री कलर्ड के क्रिस्टल को और फिर थोड़ा सा स्ट्रिक्ट वॉइस में कहती है, मैं सीमो हूँ। ब्रदर जियो फेंग यान हे स्टार से गुजरने वाले पर्सन होंगे। गैलेक्सी लंबी है और जो लोग दूर से आते हैं वो ऑब्वियसली गेस्ट होते हैं, इसीलिए आपके थोड़े आराम के बाद मैं और जियांग एन आपको यानी ब्रदर जियो फेंग को सात आठ दिनों के लिए अपने गेस्ट के तौर पर इनवाइट करना चाहेंगे। ऐसे कहते ओल्ड लेडी स्माइल करती है, लेकिन उसकी आवाज़ काफ़ी तीखी होती है जो आसपास के सैकड़ों लोगों के कानों में पड़ते हुए उसकी बॉडी के बाल खड़े कर देते हैं। साथ ही वो सभी लोग काफ़ी हेल्पलेस महसूस कर रहे होते हैं। दोस्तों जियांग एन भी अपनी आंखें सिकोड़ लेता है और काफ़ी सोचते हुए ओल्ड लेडी की तरफ देखता है। दोस्तों जियान के इंप्रेशन हमेशा की तरह कोल्ड ही थे और वो सामने वाले पर्सन के बात में छिपे हुए मतलब को समझ सकता था, जो कि उसे यान हे स्टार छोड़ने और यान हे स्टार पे न रहने के लिए कह रही थी और अधिकतम उसे सात दिन दिए गए थे। तभी जो यान तुरंत ही सिर हिलाते हुए कहता है, ब्रदर जियांग एन क्या इसका मतलब ये नहीं जो इन्होंने कहा? जो देखा तो जियांग एन अपनी भौहें सिकोड़ लेता है और कुछ सोच रहा होता है और इससे पहले कि वो कुछ बोल पाता ओल्ड लेडी पहले से ही खर्राटा लेते हुए कहती है, क्यों क्या ब्रदर जोफेंग लॉन्ग टाइम तक इस रिजेक्टेड प्लेस में रहना चाहते हैं? जो देखकर जुआन कहता है, मैं नहीं चाहता था, लेकिन अब मैंने अपना मन बदल लिया। वैसे भी लॉन्ग टाइम तक सर्वाइव करना इम्पॉसिबल नहीं हो सकता। जॉन की आवाज़ धीमी नहीं थी लेकिन कोल्ड थी। वो जानता था कि वो पीछे नहीं हट सकता, साथ ही बात से कोई फर्क नहीं पड़ता था। जॉन के पास पीछे हटने का कोई रीजन भी नहीं था। जॉन को पता था यान स्टार जैसी क्रूअल प्लेसेस में, डिवाइन पनिशमेंट लैंड जैसे क्रूअल प्लेसेस में अगर वो हल्की सी भी वीकनेस दिखाएगा तो खतरा उसके ऊपर आ जाएगा। जॉन के कोल्ड बिहेवियर और स्ट्रिक्ट पर्सनालिटी को देखकर वो लेडी चुप रहती है और यान को कुछ देर तक ध्यान से देखने के बाद वो अपने दिल में झिझक रही होती है। तो चलो गाइस इसी के साथ अब ये एपिसोड यही एंड करते हैं और नेक्स्ट एपिसोड में देखेंगे कि क्या होने वाला है। तो बाय बाय थ्री एंड फैमिली।